नमस्कार आप सभी लोग हमारे यूटुब चैनल में स्वागत है बेलकम फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगा रुनिंग नोस इस नीजिंग बार-बार जो खासी जो खाम हो जाती है बार-बार छीके आती हैं तो इसके लिए बहुत अच्छे होमेपथिक में मेडिसिन इसके डोसेस क्या है क्या है मेडिसिन का नाम क्या है सब कुछ हम डेटेल में आपको बताएंगे स्वास्ट आफ उन्ट और पिंदोस या फीर कह सकते हैं यह एक ग्यॉत वांपिवर हम ने सिरम साटे होती है और कभी कभी क्या होता है नाक की पूरी जाम हो जाती है और कभी-कभी क्या चीजों को कवर करती है इस लेने पाण प्का जो स्नीजिंग होती है देивается यह बहुत अच्छी मैडशिण इसमें नाव से पहले पतला पानी याता है बाद में फिर गाड़ा हो जाता है ऑफिर गड़ा पानी गए निकलता है फिर गड़ा जब मठीरियान निकलता तो नाव चेल जाती इसकी व्यज़़ा से उसमें काफे दिक्कते हो जाती है तो यह अच्छा सिम्टम यह आता है कि इसमें प्रिटी का मतलब होता है कि कोई भी डिजीस कोई भी बीमारी नियत समय पर आएगी मतलब इसे सुबह 8 बजे आती तो 8 बजे ही आएगी चाहे वो सरदर्द हो चाहे फीवर हो फ्रेंट्स या कुछ भी हो इस सबाडीला का कुछ शिम्टम से अगर यह मैच कर जाए तो आपको बहुत ही अच्छा मतलब और ठंडक व से ठंडक जया लगती है और वह ठंडक की वजैसे उसका जो फिवर होता है वह नीचे से ठंडक लगती है और वहां से उसका फिवर सिस्टाइब उसका कि मझासी जब शुरू होगी तो उसके पहले अनगीने पार्टी कि है आपके स्नीजिंग और उसके बाद में शुवा शाम दो-दो ड्रोब टंग पे डालिए और इस तरह दस दिन तक डालिए और शुरुवात में अगर एक्टूट है तो आपको आज जिससे आज ही च्छीक आ रही है तो दो-चार बाल ले लेंगे तो दस नट पे दो-दो बूंत तो एकदम से रिल लाइक, सस्क्राइब, शेयर जरूर कर दें और बेल को प्रेश कर दें ताकि आने वाले सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सकें फ्रेंड्स, ओके थैंक यू